जय हिंद जय Hind and welcome to study battle. हम लोग देख रहे हैं यूथ पब्लिकेशन का जो आरआरबी NTPC का और रेलवे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हम लोग कवर कर रहे हैं यहाँ से, तो जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको हम लोग पूरा कवर करेंगे वन बाय वन। देखते हैं आज का जो लेक्चर है द्रव्यमान से रिलेटेड रहेगा क्वेश्चन, द्रव्यमान से संबंधित सारे क्वेश्चन रहेंगे। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या, निम्नलिखित में से किस राशि का मान स्थान बदलने पर भी परिवर्तित नहीं होता है? तो वह है द्रव्यमान। द्रव्यमान का नाम, द्रव्यमान स्थान बदलने पर परिवर्तित नहीं होगा। तो इसको एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं इसका। किस वस्तु का द्रव्यमान प्रत्येक स्थान पर स्थिर रहता है? द्रव्यमान वस्तु के स्थान परिवर्तन के साथ परिवर्तित नहीं होता है, किंतु अगर भार हो, वजन हो तो स्थान परिवर्तन के साथ क्या होता है, परिवर्तित होता है। भार जो हो गया डब्लू होता है, उसको एम जी से डिनोट करते हैं, एम मल्टीप्लिकेशन जी से। जो गुरुत्वीय त्वरण होता है ये चेंज होता रहता है। अगर देखो ये हमारा पृथ्वी है तो पृथ्वी के पोल पर अलग रहेगा और विषुवत रेखा यहाँ पे, यहाँ पे जी का मान अलग रहेगा। इसके वजह से स्थान आप चेंज करोगे, इधर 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 कहीं भी करोगे, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो वहाँ पे जी का मान परिवर्तन होगा, जिसकी जिसकी वजह से भार हमारा चेंज होगा, जबकि द्रव्यमान क्या रहेगा, सेम रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक समूह से संबंधित नहीं है? तो वह देखो गति, समय, त्वरण एक संबंधित है, जबकि द्रव्यमान एक संबंधित नहीं है। इसका एक्सप्लेनेशन यही है कि समय, त्वरण और गति रेखीय गति के चर हैं, ठीक है, जबकि द्रव्यमान इस समूह में सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी वस्तु का जड़त्व मापने की इकाई निम्नलिखित में से क्या है? तो जड़त्व मापने की इकाई निम्नलिखित में से द्रव्यमान है। जड़त्व वस्तुओं का वह गुण है जिसके कारण वस्तु अपनी विरामावस्था या गति की अवस्था को बनाए रखने बनाए रखने का प्रयत्न करती है, और जड़त्व के कारण ही वस्तु अपनी अवस्था परिवर्तन का क्या करती है, विरोध करती है। अगर वह स्टेशनरी मोशन में है, मतलब रुकी हुई है, तो रुकी ही रहेगी, अगर चल रही है तो चली चली रहेगी। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, इसी तो इसके ऊपर बल लगाएंगे तो ये क्या करेगा, पहले इसका विरोध करेंगे। अगर बल का वैल्यू जो होगा इस वस्तु के जो स्थिर है इससे अगर ज़्यादा रहेगा तो ये क्या करेगा, जब तक जब तक इसके बराबर रहेगा, इक्वल रहेगा, तब तक इसका विरोध करेगी। और जैसे इसका फोर्स जो एक्सटर्नल फोर्स हुआ अगर ज़्यादा हुआ तो इसकी वजह से क्या होगा, मोशन में आ जाएगी, ठीक है। जड़ द्रव्यमान जड़त्व वस्तु का जड़त्व मापने की इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु के द्रव्यमान का मापन किसका मापन कहलाता है? तो किसकी किसी वस्तु का द्रव्यमान का मापन तो किसका मापन कहलाता है? तो जड़त्व का मापन कहलाता है, ठीक है।
नेक्स्ट को इसको मैं थोड़ा सा देख सकते हैं डिटेल्स में। आ, किसी भौतिक राशि का परिमाण वस्तु संख्याओं में व्यक्त करने को मापन कहते हैं। वह गुण जो वस्तु की गति की अवस्था में किसी भी प्रकार के परिवर्तन का विरोध करता है जड़त्व कहलाता है। जड़त्व ही वह गुण है जिसके कारण वस्तु बिना दिशा बदले एक सरल रेखा में समान वेग से चलती रहती है। जड़त्व का मापन द्रव्यमान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तु के जड़त्व को निम्न में निम्न में से किसके किसमें मापा जाता है? तो वस्तु का जड़त्व उसके द्रव्यमान पर निर्भर करता है। द्रव्यमान जितना अधिक होगा वस्तु में जड़त्व अर्थात बल का विरोध करने की प्रवृत्ति उतना ही अधिक होगी। ठीक है, आप समझ गए होंगे। इस प्रकार किसी वस्तु का द्रव्यमान उसके जड़त्व की माप है। अगर मान लो किसी वस्तु का द्रव्यमान हमारा कितना है, दस किलोग्राम है, तो इसके इक्विवेलेंट हम क्या लगाएंगे, फोर्स लगाएंगे या इसको चेंज करने की कोशिश करेंगे। अगर ये हमारा वस्तु क्या है, रेस्ट में है, तो इसको मोशन करने के लिए इसको इक्विवेलेंट हम फोर्स लगा कर इसको चेंज करने करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है द्रव्यमान की परिभाषा क्या है। द्रव्यमान की परिभाषा क्या आप देख सकते हैं, ऑप्शन नंबर एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार है ऑप्शन, ए बी सी डी है। पहला क्या है, किसी वस्तु का द्रव्यमान दिशाहीन होता है, इसलिए यह एक अदिश राशि है। दूसरा है क्या, रासायनिक संतुलन के आधार पर द्रव्यमान निर्धारित किया जा सकता है। तीसरा, किसी वस्तु का द्रव्यमान किसी भी जगह पर स्थिर रहता है और ऊंचाई में होने वाले बदलाव से प्रभावित नहीं होता है। चौथा है, किसी वस्तु में हो, होने किसी वस्तु में होने वाले पदार्थ की राशि को उस वस्तु का द्रव्यमान कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी क्या है, करेक्ट आंसर है। इसको थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। द्रव्यमान किसी पदार्थ का वह मूल गुण है जो उस पदार्थ के त्वरण का विरोध करता है। सरल भाषा में द्रव्यमान में द्रव्यमान से हमें किसी वस्तु का वजन और गुरुत्वाकर्षण के प्रति उसके आकर्षण या शक्ति का पता चलता है। ठीक है, और द्रव्यमान बटे आयतन इक्वल टू क्या होता है, घनत्व होता है। तो घनत्व को रो से डिनोट करते हैं, घनत्व इक्वल टू द्रव्यमान बटे के या अपान आयतन। ठीक है, आयतन को वी से डिनोट करते हैं। द्रव्यमान का यूनिट हो गया किलोग्राम और इसका हो गया मीटर क्यूब आयतन का यूनिट। तो आप देख सकते हैं। ठीक है, और नेक्स्ट है किसी नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी पदार्थ की प्रति प्रति इकाई आयतन पर द्रव्यमान क्या कहलाता है, तो घनत्व कहलाता है। ठीक है, यदि किसी वस्तु का भार कितना है, 200 न्यूटन है और उसका द्रव्यमान ज्ञात करो, जी का मान दिया है, तो हम अभी जानते हैं भार, वस्तु का भार इक्वल टू क्या होता है, मास गुणे ग्रेविटी। मास की वैल्यू भार है, भार के दिया 200 न्यूटन और मास का वैल्यू पूछ रहा है, जी का मान 10 दिया, जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, तो मास का वैल्यू कितना हो गया, 20 किलोग्राम आंसर। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी रहेगा। अब देखिए इसमें ऑप्शन में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। देखिए यहाँ पे 20 न्यूटन है, 20 यहाँ पे वाट दिया है, 20 पास्कल दिया है, 20 किलोग्राम दिया है, तो यूनिट आपको कंफर्म होना चाहिए। आप, आप देखोगे कि 20 ही आ रहा है आप आंसर, आप 20 यूनिट मार के चले आए, 20 वाट मार के चले आए, 20 पास्कल मार के चले आए, तो ये गलत हो जाएगा। आपका क्या रहेगा, 20 किलोग्राम, ठीक है। बल बटे त्वरण, बल बटे त्वरण क्या होता है, द्रव्यमान। अब इसको कैसे निकालोगे, आपको पता है force is equal to mass into acceleration होता है, एक्सेलरेशन मीन्स त्वरण। तो हम मास द्रव्यमान इज इक्वल टू क्या करेंगे, फोर्स अपान त्वरण, तो यही होगा। आरआरबी ग्रुप डी में आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा त्वरण के मान को गुरुत्व के कारण प्रभावित नहीं होता है, प्रभावित नहीं करता है, तो द्रव्यमान। किसी पिंड का द्रव्यमान उसके त्वरण के मान को गुरुत्व के कारण प्रभावित नहीं करता है। यही कारण है कि जब अलग-अलग द्रव्यमान की वस्तुओं को मुक्त रूप से नीचे छोड़ा जाता है तो उस पर समान त्वरण कार्य करता है, ठीक है। आई थिंक हमें क्लियर हो गया होगा। आप एक बार और एक्सप्लेनेशन पढ़िए। किसी पिंड का द्रव्यमान उसके त्वरण के मान को गुरुत्व के कारण प्रभावित नहीं करता है, ठीक है, द्रव्यमान को। यही कारण है कि जब अलग-अलग द्रव्यमान की वस्तुओं को मुक्त रूप से छोड़ा जाता है तो उस पर क्या समान त्वरण काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 450 न्यूटन भार वाली लड़की का द्रव्यमान क्या होगा, तो इसमें जी का मान आपको पता होना चाहिए। नहीं जी का मान पता है तो जी की वैल्यू होता है 9.8, ठीक है। अगर चेंज रहता है तो जी का मान कहीं कहीं 10 देता है, तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो आप वैल्यू रख देना, डब्लू बराबर एम जी, इसका वैल्यू 450 है, डब्लू का मान, एम का मान हमें फाइंड आउट करना है, जी का मान 9.8 है, तो आएगा value fourteen point forty five point nine K G आएगा द्रव्यमान की वैल्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी वस्तु का भार इतना है, गुरुत्वीय त्वरण इतना है, तो वस्तु का द्रव्यमान, सेम क्वेश्चन है। और किसी ऑब्जेक्ट का क्या नियत रहता है और स्थान बदलने पर बदलता नहीं, तो द्रव्यमान इसका राइट आंसर है। किसी पिंड का संवेग, संवेग 50, इसका यूनिट पर ध्यान दीजिए, किलोग्राम मीटर पर सेकंड, और वेग कितना है, इतना है, 5 मीटर पर सेकंड है, तो द्रव्यमान क्या होगा, तो संवेग इज इक्वल टू क्या होता है, संवेग इज इक्वल टू ये मास गुणे वेलोसिटी या वेग। मास कितना है नहीं दिया है, संवेग कितना दिया है 50 किलोग्राम मीटर पर सेकंड दिया है, और वेग कितना दिया है 5 इंटू मास का मल्टीप्लिकेशन करोगे, कैंसिल आउट करोगे, 5 से 50 कर कटेगा तो कितना आ जाएगा, एम के वैल्यू 10 किलोग्राम आ जाएगा, ठीक है।
अब इसको पता ही है आंसर। तो हम नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं क्या है। पांचवा चैप्टर सब चैप्टर है न्यूटन के गति के नियम, न्यूटन लॉ ऑफ मोशन, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण न्यूटन के पहले नियम को दर्शाता है? तो देखें, देखते हैं इसमें क्या ऑप्शन पहला है। जब हम पैडल चलाना बंद कर देते हैं तो साइकिल धीमी होना शुरू हो जाती है। तेज, तेज़ी से आती हुई क्रिकेट की गेंद को पकड़ते समय क्षेत्ररक्षक अपने गेंद के साथ धीरे धीरे अपने हाथ पीछे ले जाता है। तीसरा क्या है, जब एक बस अचानक शुरू होती है तब यात्रियों को पीछे की ओर झटका लगता है। और चौथा है रॉकेट लॉन्च करना। ठीक है, तो अब इसमें से कौन सा ऑप्शन सही रहेगा, तो आप देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन में। तो ऑप्शन नंबर सी है। क्या है, जब क्रिकेट की गेंद, यहाँ पे देखिए न्यूटन गति का प्रथम नियम किसी वस्तु को अगर विरामावस्था में है तो विरामावस्था में ही रहेगी जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स न लगाया जाए। अगर मान लीजिए कोई बॉडी है, अगर हम ये वस्तु स्टेशनरी मोशन में है, मतलब रुकी हुई है, तो रुकी ही रहेगी जब तक हम इस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स लगा के इसको हम चेंज करने की कोशिश न करें तब तक ये चेंज नहीं होगी। ठीक, क्लियर हुआ। और अर्थात इसको थोड़ा सा और, सभी वस्तुएँ अपनी अवस्था परिवर्तन का विरोध करती हैं। न्यूटन के प्रथम नियम को क्या बोलते हैं, जड़त्व का नियम भी कहते हैं। जब एक बस अचानक शुरू होती है या स्टार्ट होती है या चलने के लिए तैयार होती है तब यात्रियों को पीछे की ओर झटका लगता है, क्योंकि जब हम किसी बस में यात्रा करते हैं तो रुकी हुई बस के सापेक्ष हमारा शरीर क्या होता है, विरामावस्था में रहता है। परंतु बस अचानक शुरू होती है तो बस के साथ सीट भी हमारे साथ शरीर गति अवस्था में आ जाता है, परंतु हमारा शरीर जो है जड़त्व के कारण क्या है, विरामावस्था में बने रहने का प्रयास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि हम पेड़ की शाखा को तेजी से हिलाएं तो कुछ पत्तियां पेड़ से अलग हो जाती हैं, यह कारण क्या है? तो यह कारण क्या है, जड़त्व का है नियम है। गति का तीसरा नियम क्या है? गति का तीसरा नियम और वेग के बीच संबंध प्रदान करता है, तो स्थिति का प्रदान करता है। न्यूटन गति के तृतीय नियम के अनुसार प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। अतः गति का तृतीय नियम किसी वस्तु की स्थिति और वेग के बीच संबंध को दिखलाता है। फार्मूला क्या है, v equal to V square minus U square equal to two A S. Clear हुआ। नेक्स्ट देखते हैं, तीन किलोग्राम की एक पिस्तल से 180 मीटर पर सेकेंड वेग से एक 40 ग्राम की गोली क्षैतिज रूप से चलाई जाती है। पिस्तौल का प्रतिघाती वेग कितना होगा? तो प्रतिघाती वेग कितना हो गया, minus two point four metre per second. प्रतिघाती वेग का मतलब है कि पिस्तौल से जब भी गोली निकलती है तो पीछे की ओर एक झटका होता है, तो जो पीछे की ओर एक वेग, किस वेग से पीछे की ओर आ रही है तो वही वेग पूछ रही है। तो आप इसको कैसे निकालेंगे, देखिए आपको पता है कि पिस्तौल का संवेग और जैसे क्रिया प्रतिक्रिया न्यूटन का थर्ड नियम आपको पता है, जैसे ही वो आगे बढ़ेगी उसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में हमारा उसको क्या इक्वलेंट करने के लिए, संतुलन करने के लिए एक फोर्स हमारा काम करेगा जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में। तो पिस्तौल का संवेग बराबर गोली का संवेग होगा, ठीक है। तो पिस्तौल का संवेग मान लीजिए यम या M one V one equal to गोली के संवेग मान लीजिए एम टू we to हो गया, ठीक है। पिस्तौल का मास कितना दिया है, तीन हज़ार दिया है, और हम मान लेते हैं पिस्तौल का वेग किस वेग से जा रही है, वी वेग से जा रहा है, या वी वन से मान लो। और दूसरा क्या है, गोली का संवेग माइनस गोली का जो वेग है चालीस किलोग्राम है, मास है चालीस किलोग्राम, और संवेग कितना दिया है और वेग कितना दिया है एक सौ अस्सी। अब देख लो तीन किलोग्राम है, एक सौ अस्सी मीटर पर सेकंड है और चालीस ग्राम है, ठीक है। तो आप सबको चेंज कर दो, या तो चालीस को ग्राम में चेंज कर दो या तो किलोग्राम में, अब वैसे चेंज कर लेना जैसा भी। तब यहाँ से आप v की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो v equal to क्या आएगा, minus two point four metre per second. Next question है, किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन के दर बल की दिशा में आरोपित असंतुलन बल के समानुपाती होता है, तो इस नियम को क्या कहा जाता है, इसको पढ़ो आप। किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर बल की दिशा में आरोपित असंतुलन, असंतुलित बल के समानुपाती होता है, तो इस न्यूटन को, इस नियम को क्या बोलते हैं? तो ऑप्शन में क्या है, न्यूटन का प्रथम नियम, न्यूटन का द्वितीय नियम, न्यूटन का तृतीय नियम और न्यूटन का चतुर्थ नियम। तो राइट आंसर क्या है इसका, न्यूटन का द्वितीय नियम, ठीक है। किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर उस पर आरोपित असंतुलन बल के समानुपाती होता है, तो इस न्यूटन की गति का क्या बोलते हैं, द्वितीय नियम बोलते हैं। इसे ही बोलते हैं, जैसे हो गया उदाहरण एग्जाम्पल के रूप में देखते हैं तो क्रिकेट खिलाड़ी है, अगर उसके वो गेंद, गेंद को कैच करता है तो कैच, कैच करते समय अपने हाथ को क्या करता है, पीछे की ओर ले जाता है। और सर आइजक न्यूटन ने गति विषयक तीनों नियम का उल्लेख किया है, उनकी पुस्तक का नाम है प्रिंसिपिया में उल्लेख किया है। प्रथम नियम को बोलते हैं जड़त्व का नियम, द्वितीय नियम बोलते हैं संवेग का नियम, तृतीय नियम जो होता है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, एक्शन रिएक्शन नियम बोलते हैं उसको, ठीक है।
गति का दूसरा नियम संबंधित है, गति का जो दूसरा नियम संबंधित है संवेग से। गति का दूसरा नियम संवेग से संबंधित है। गति के दूसरे नियम के अनुसार किसी वस्तु में संवेग में आया बदलाव उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है, समान दिशा में घटित होता है, ठीक है। तो इसको देख सकते हैं, गति के दूसरे नियम एफ is equal to संवेग परिवर्तन की दर, तो डी पी संवेग परिवर्तन, ठीक है, संवेग परिवर्तन की दर बटे के समय, तो F is equal to D P by D T, ठीक है। एफ हमारा फोर्स हो गया, डी पी हमारा संवेग हो गया और डी टी हो गया सम, समय हो गया, समय। न्यूटन का दूसरा नियम हो गया, वही है संवेग संरक्षण का नियम। तो द्वितीय नियम क्या बोलते हैं, देखो ऑप्शन में क्या है, दो परस्पर प्रभावी वस्तुओं पर बलों के बीच संबंधों की व्याख्या करना। जड़त्व के नियम से भी जाना जाता है, जड़त्व का नियम प्रथम नियम होता है, फर्स्ट होता है, और बल के प्रभाव को समझने में सहायक होता है सेकंड, और ऊर्जा संरक्षण के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। देखिए, किसी वस्तु में संवेग परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है। संवेग परिवर्तन बल की दिशा में होता है, अर्थात न्यूटन गति का दूसरा नियम बल के प्रभाव को समझने में सहायक होता है। F is equal to D P by D T या F is equal to M A. Clear हुआ? आप, आप कहोगे कैसे हुआ? डी पी देखो संवेग is equal to क्या होता है, एम भी हो गया, डी पी को हम चेंज करेंगे तो एम भी हो गया, और टी को टी ही रहने दो, तो एम को एम ही रहने दो, अब V by T is equal to क्या हो गया, त्वरण हो गया, तो F is equal to M A. कहाँ से आया आपको पता हो गया। संवेग परिवर्तन की दर हमारा जो है न्यूटन का सेकंड लॉ है, उसी से हमारा F is equal to M A हुआ या F is equal to D P by D T हुआ। क्लियर हुआ? अब देखते हैं न्यूटन गति के दूसरे नियम का समीकरण क्या है, तो F is equal to M A, और F is equal to M A को न्यूटन के सेकंड नियम, यहाँ पे सेकंड रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से न्यूटन का कौन सा नियम लॉ ऑफ मोशन दीवार पर फेंका हुआ गेंद क्यों टकराकर वापस लौटता है के संबंध में व्याख्या करता है? तो न्यूटन का जो थर्ड नियम है एक्शन रिएक्शन नियम, उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। इसको देख सकते हैं, दीवार पर फेंका हुआ कोई गेंद है टकराकर वापस लौटता है, जो गति के तीसरे नियम की व्याख्या करता है। जब दो वस्तुओं की पारस्परिक क्रिया में एक वस्तु जितना बल दूसरी वस्तु पर लगाती है, दूसरी वस्तु भी विपरीत दिशा में उतना ही फोर्स लगाता है, ठीक है, वस्तु पर लगाता है, जिससे इनमें से किसी एक बल को क्रिया व दूसरे बल को प्रतिक्रिया कहते हैं। इसे क्या बोलते हैं, क्रिया प्रतिक्रिया नियम भी कहते हैं। अब देखते हैं न्यूटन के तीसरे नियम से के लिए क्या सही है। न्यूटन के तीसरे नंबर के नियम के लिए तो बल अलग अलग निकाय पर विपरीत दिशा में लागू होता है।
गति के तीन नियम इसके किसके द्वारा प्रतिपादित किए गए थे? तो न्यूटन के द्वारा प्रतिपादित किए गए थे। अब तीनों नियम आपको क्लियर हो गया, एक बार और देख लेते हैं तीनों नियम को, क्योंकि तीनों नियम से क्वेश्चन जरूर आएगा। फर्स्ट नियम है, यदि कोई वस्तु विरामावस्था में है तो वह विरामावस्था में ही रहेगी, और यदि गति अवस्था में तो गति अवस्था में ही रहेगी जब तक कोई उस पर बाह्य बल न लगाया जाए। इसे क्या बोलते हैं? जड़त्व का नियम कहते हैं। तो क्लियर हुआ पहला, ये फर्स्ट है। सेकंड देखते हैं, किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर उस पर लगाए गए बल के अनुक्रमानुपाती होता है, वह संवेग परिवर्तन बल की दिशा में होता है। F is equal to M A, इसे संवेग परिवर्तन का नियम भी कहते हैं या संवेग संरक्षण का नियम भी कहते हैं। गति का दूसरा नियम है। तीसरा नियम है एक्शन रिएक्शन नियम बोलते हैं इसको। किसी वस्तु पर क्रिया की समान किंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है, इसे क्या बोलते हैं? इसे क्रिया प्रतिक्रिया का भी नियम कहते हैं। तो, तो कितना नियम हुआ गति के? न्यूटन का कितना नियम हुआ गति के? तीन नियम हुआ। न्यूटन गति के नियमों का जो प्रकाशन हुआ किस वर्ष हुआ था? तो सोलह सौ सत्तासी में न्यूटन गति के नियमों का प्रकाशन हुआ था, सोलह सौ सत्तासी में। गति के प्रसिद्ध नियम दिए थे न्यूटन ने दिए थे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है दो सौ अस्सी, एक निकाय के संवेग में परिवर्तन की दर के समानुपाती होता है तो लागू दा लागू बल के द्वारा। किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर उस पर लगने वाले बल की बल तथा बल की दिशा के समानुपाती होता है, इसे न्यूटन गति का द्वितीय नियम भी कहते हैं। गति का द्वितीय नियम दर्शाता है, हम लोग अभी पढ़े हैं। द्वितीय नियम क्या दर्शाता है? किसी वस्तु पर किसी वस्तु की गति में परिवर्तन, किसी वस्तु की गति के परिवर्तन की दर शुद्ध बल की दिशा में वस्तु पर लागू शुद्ध बल के अनुपातिक होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? इसमें आप पढ़ेंगे तो देख लीजिएगा, तो जो गलत है उसको हम पढ़ते हैं। भौतिक के पिता न्यूटन ने सोलह सौ सत्तासी में अपनी पुस्तक प्रिंसिपिया में सबसे पहले गति के नियम को प्रतिपादित किया। न्यूटन के प्रथम नियम को क्या बोलते हैं? गैलीलियो का नियम या जड़त्व का नियम कहते हैं। इसके कुछ उदाहरण है, जैसे हो गया ठहरी हुई मोटर या रेलगाड़ी के अचानक चल पड़ने पर उसमें बैठे यात्री क्या होते हैं? पीछे की ओर झुक जाते हैं, जबकि चलती हुई गाड़ी के अचानक रुकने पर उसमें बैठे यात्री आगे की ओर झुक जाते हैं। और कंबल को हाथ से पकड़कर डंडे से पीटने पर धूल लेकर क्या होते हैं? झड़कर गिर जाते हैं। एक किलोग्राम इंटू एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर क्या कहते हैं? तो एक न्यूटन कहते हैं, क्योंकि एक किलोग्राम हमारा मास को डिनोट करता है और मीटर पर सेकंड स्क्वायर हमारा त्वरण को डिनोट करता है। तो मास और त्वरण का मल्टीप्लिकेशन होता है तो हमारा फोर्स आता है। फोर्स का न्यूटन कितना आता है? फोर्स का वैल्यू क्या होता है? यूनिट तो न्यूटन में होता है।
एक kilogram metre per second square, metre per second square kilogram metre per second square को न्यूटन बोलते हैं, ठीक है। सेम क्वेश्चन है, देख लेते हैं। और 285 है, एक राइफल से चलाई गई गोली यदि राइफल बिना किसी रोक के पीछे की ओर जाती है तो राइफल की गतिज ऊर्जा क्या होगी? तो गोली की गतिज ऊर्जा से कम होगी। इसको देख लेते हैं और डिटेल डिटेल में। न्यूटन के न्यूटन के तृतीय नियम के अनुसार जब किसी पिंड पर जितना बल लगाया जाता है तो वह वापस उतना बल लगाती है, इसे क्रिया प्रतिक्रिया बल भी कहते हैं। यही कारण है कि बंदूक से गोली चलने वाले को पीछे की ओर धक्का देता है, तब बंदूक की गतिज ऊर्जा गोली की गतिज ऊर्जा से कम होगी। द्रव्यमान और त्वरण के गुणनफल क्या कहते हैं? द्रव्यमान और त्वरण के गुणनफल को बल कहते हैं, ठीक है। सब सारा क्वेश्चन न्यूटन, अब इसको देख लीजिएगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है सब। रॉकेट लॉन्चिंग क्वेश्चन को देख लो, ग्रुप डी में आया हुआ है। रॉकेट लॉन्चिंग कौन से नियम पर आधारित है? तो न्यूटन गति का तृतीय नियम पर आधारित है, ठीक है। सारा एग्जाम्पल से क्वेश्चन आया हुआ है ग्रुप डी में, एएलपी में क्वेश्चन देखो क्या है, एएलपी में क्वेश्चन देखते हैं। जब एक स्थिर बस चलना प्रारंभ करती है तो उसमें खड़े व्यक्ति पीछे की दिशा में गिर जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा नियम इस परिस्थिति की व्याख्या करता है? तो न्यूटन गति का प्रथम नियम इस परिस्थिति का व्याख्या करता है, ठीक है। सेम क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या है, न्यूटन गति का तीसरा नियम में से कौन परिस्थिति में लागू होता है? तो ऑप्शन नंबर एक राइट है। जब कुछ, जब कोई व्यक्ति नदी नाव से नदी में कूदता है तो नाव पीछे की ओर जाता है, तो गति के तीसरा नियम, क्योंकि क्रिया प्रतिक्रिया नियम यही दर्शाता है, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन को भी देख लेते हैं, एनटीपीसी में क्वेश्चन आया हुआ। गत, न्यूटन गति के प्रथम नियम का अन्य नाम क्या है? जड़त्व का नियम है। प्रथम नियम को जड़त्व का नियम कहते हैं, द्वितीय नियम को संवेग का नियम और तृतीय नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहते हैं। तो आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा बहुत सारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्रुप डी में आया हुआ है। किसी भी क्षण किसी रॉकेट का त्वरण निर्वासित गैसों के वेग के घात एन के समानुपाती होता है और यहाँ एन का मान होना चाहिए, तो एन का मान क्या होना चाहिए? एक होना चाहिए। रॉकेट न्यूटन की गति के तीसरे नियम पर कार्य करता है। रॉकेट के भीतर एक कक्ष में ठोस या तरल ईंधन को ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाता है, जिससे उच्च दाब पर गैस उत्पन्न होती है और यह पीछे की ओर तीव्र वेग से निकलती है। अतः निकलने वाली गैस की गति रॉकेट की गति के समान विपरीत दिशा में होती है। तो रॉकेट की गति समान विपरीत दिशा में न होती, ठीक है। निकलने वाली गैस की गति राकेट की गति के समान विपरीत दिशा में होती है। तो राकेट की गति प्रोपोर्शनल है किसके, गैस के चाल के पावर एन, तो एन का मान क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखो क्वेश्चन ग्रुप डी में आया हुआ क्वेश्चन है। एक सत्तर किलोग्राम का आदमी है, पचास न्यूटन के बल से पचास किलोग्राम आदमी को धक्का देता है, तो पचास किलोग्राम आदमी ने दूसरे व्यक्ति को कितने बल से धकेलेगा, धकेला है, तो पचास न्यूटन के बल से, ठीक है। सारा क्वेश्चन वैसे ही है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। हम लोग अब नेक्स्ट पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एलपी में क्वेश्चन है आया हुआ है, समापन रेखा को पार करने के बाद भी एक धावक भागना जारी क्यों रखता है, तो गति की जड़ता उससे आगे बढ़ाती है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जड़त्व इनर्शिया का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? अभी हम लोग पढ़े हैं न्यूटन के द्वारा इनर्शिया का नियम, फर्स्ट नियम इनर्शिया का नियम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कार एक घुमावदार सड़क पर मुड़ती है तो उसमें बैठे यात्री स्वयं पर केंद्र की विपरीत दिशा में एक बल महसूस करते हैं, यह बल क्या बोलता है, जड़त्व का बोलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मध्य किसके किसके मध्य जड़त्व का मान अधिकतम होता है? तो राइट आंसर इसका क्या है, रेलगाड़ी और हवाई जहाज में जड़त्व का मान अधिकतम होता है। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। किसी वस्तु का एक प्राकृतिक गुण है तो उसकी वस्तु की विराम या गति की अवस्था में परिवर्तन का विरोध करता है, जड़त्व कहलाता है। एक भारी वस्तु का जड़त्व अधिक होता है, अर्थात वस्तु का जड़त्व उसके भार के समानुपाती होता है, अर्थात भार बढ़ने के साथ जड़त्व बढ़ता है और भार घटने के साथ वस्तु का जड़त्व कम होता है। उदाहरण के लिए रेलगाड़ी हो गया, हवाई जहाज हो गया, बस, भारी वाहन जिसमें जड़त्व का मान सबसे अधिक होता है। तो हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में इस चैप्टर को कंप्लीट कर लिया, नेक्स्ट चैप्टर में देखेंगे फोर्स से रिलेटेड सारा क्वेश्चन को। अभी के लिए बस इतना है। Thank you so much.